जो मैंने गलती करी थी सबसे बड़ी, वो गलती ये करी थी क्योंकि जब मैं आ रही थी जनवरी इंटेक में तो हमने
देखो आप इसका स्टफ देखो कितना पतला है ऐसा, ये देखो।
क्योंकि मुझे तो किसी ने यही बोला था कि नहीं आप इसी के अंदर बना लो, इसमें बच्चे रोटी बना लेते हैं, हमें हमें पता है ये चीज़, जो मेरे लिए चीज़ सक्सेसफुल नहीं रही। तो मेरे ऐसे थे कि एक के अंदर एक था ये वाला और इसके अंदर एक छोटा वाला था। पहली चीज़ जो मैंने अपने बैग में रखी थी Packing करते टाइम, मेरे को जो लगा था वो भगवान जी की मूर्ति थी। मुझे लगा था कि कुछ चीज़ मिस हो जाए पर मेरे लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट थी। भगवान जी को याद करके अपना काम शुरू करो और नहीं तो भगवान जी की छोटी सी मूर्ति ज़रूर लेकर आओ <laughs> अपने साथ, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। We should thank God for everything. हम लोग यहाँ पहुँच रहे हैं, हमारा वीज़ा आया है या हमारा पी पी आर आ गया, उसमें भगवान जी का बहुत बड़ा हाथ है, तो अब भगवान जी की मूर्ति भी लेकर आओ। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome you all in my today's video. So मैंने बहुत सारी रिसर्च के बाद प्लस बहुत सारे फ्रेंड्स से डिस्कस करके प्लस अपने एक्सपीरियंस से एक ऐसी लिस्ट प्रिपेयर कर ली है जो कि आपको बहुत हेल्पफुल रहेगी अगर आप भी as an international student Canada में आ रहे हो, चाहे वो आप विंटर्स में आ रहे हो चाहे आप समर्स में आ रहे हो, तो ये आपको एक ब्रीफ आइडिया दे देगा कि आपको क्या क्या लाने की जरूरत पड़ सकती है, क्या क्या चीज़ें आप यहीं से ले सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को मैंने डिवाइड किया आपके क्लोथिंग में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, किचन के अलग अलग स्टफ, अलग अलग पार्ट पार्ट्स में मैंने इसे डिवाइड कर दिया है। तो हम पहले जो बात करेंगे वो हम बात करेंगे क्लोथिंग सेक्शन की। सो क्लोथिंग सेक्शन में जो पहली चीज है जिसकी आपको जरूरत पड़ सकती है, मेरी तरफ से रिकमेंडेशन रहेगी थर्मल्स की, जो लगभग तीन से चार पेयर्स आप लेके आइए। थर्मल्स मतलब full body thermals, like upper and lower both. So guys तीन से चार पेयर सफिशिएंट रहते हैं। और मैं ये नहीं, मतलब जैसे इंडिया में होता था कभी कभी हम लोग अपर थर्मल्स पहन लेते थे, लोअर्स नहीं पहनते थे, तो यहाँ पे दोनों ही आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जब आप विंटर्स में बाहर जाओगे तो बहुत हेल्पफुल भी रहते हैं। जो अभी तक मैंने देखा है, मेरे को भी यहाँ पे सेवन मंथ्स हुए हैं, फर्स्ट विंटर्स मेरी निकल गई है, लगभग तीन से चार जो थर्मल्स हैं वो सफिशिएंट रहते हैं आपके लिए। तो आप अच्छी क्वालिटी के बॉडी केयर के या फिर किसी और कंपनी के लेके आ सकते हो। Then moving forward आपके स्वेटशर्ट्स एंड गर्ल्स के लिए वुलन टॉप्स रहेंगे, वो लगभग पाँच छः आप लेके आइए, क्योंकि जब आप uh, अपने कॉलेजेस में रहेंगे या कभी आप बाहर जाते हो मॉल में, रेस्टोरेंट में कहीं घूमने, तो हर जगह आप भारी सी वो विंटर जैकेट पहन के अंदर नहीं घूमते हो, तो आप विंटर जैकेट अपनी रिमूव कर देते हो, उसके नीचे आपकी स्वेटशर्ट्स या कोई वुलन टॉप्स चलती हैं, तो वो लगभग पाँच छः आप लेके आइएगा, वो सफिशिएंट रहती हैं, मोर देन इनफ है ये। एंड then moving forward जो मैंने गलती करी थी सबसे बड़ी, वो गलती ये करी थी क्योंकि जब मैं आ रही थी जनवरी इंटेक में तो हमने विंटर्स को इतना हाइप दे दिया था कि सर्दियां हैं सर्दियां हैं, मम्मी पापा सब लोग ऐसे हो गए थे सर्दियां हैं सर्दियां हैं, ये भी ले जाना, वो भी मत छोड़ देना, ये भी ले जाना। तो हम भूल ही गए थे कि यहाँ पे अंदर घर हीटेड होते हैं और Canada में समर्स भी आती हैं। तो ये जो आप मुझे अभी पहने हुए देख रहे हो, ये मैंने घर से कुरियर कर कर मंगवाए हैं कपड़े। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं भूल ही गई थी कि हाफ स्लीव टी शर्ट्स भी लेके आनी है यहाँ पे। मैं लगभग ना के बराबर ही लेके आई थी, क्योंकि घर के अंदर आप रहते हो तो भारी भारी से ना वुलन टॉप पहनते हो ना विंटर जैकेट पहन के घूमते हो। एज I told you सब हीटेड है तो, और कॉलेजेस भी सब हीटेड रहते हैं, तो हाफ स्लीव टी शर्ट में आप बहुत रिलैक्स रहते हो, कंफर्टेबल रहते हो, तो वो भी लगभग अपनी चार पांच लेकर आना। तो ये मेरा एक तरीके से वो वो है चीज़ है जो मैंने गलती करी थी, वो आप लोग मत करना। Then आपके जीन्स हैं, जीन्स आपकी तीन चार जीन्स सफिशिएंट रहती हैं, क्योंकि आप ऐसा भी हो सकता है कि आप कॉलेज वगैरह में लोअर्स में ज़्यादा कंफर्टेबल रहो, क्योंकि आप जब थर्मल्स वगैरह पहनते हो तो स्पेशली पैरों में जब आप थर्मल्स पहनते हो जीन्स वगैरह में हो सकता है थोड़ा सा आप टाइट फील करो, <laughs> मतलब मेरे को ऐसा पर्सनली लगता है। तो पजामा पहन के भी, I mean lowers या जॉगर्स पहन के भी आप लोग निकल सकते हो। थोड़े से अच्छे से आप लेके आइएगा, तीन चार पेयर, तीन चार वो ले आना अपने लोअर्स या जॉगर्स। एंड then आपका है विंटर जैकेट। कुछ लोग विंटर जैकेट Canada से लेना पसंद करते हैं, पर मैंने अपनी विंटर जैकेट इंडिया से ही ली थी। इंडिया में डीकैथलॉन है जो बेस्ट है विंटर गैजेट्स के लिए, उनसे आप पूछ सकते हैं कि आ, कितने डिग्री तक ये विंटर जैकेट कामयाब है, या फिर मैंने तो अपनी ग्लव्स और अपनी कैप और अपना मैंने विंटर जैकेट, ये तीनों चीज़ें मैंने डीकैथलॉन से ली थी। आप चेक कर सकते हैं गूगल पे कि आपके नियर मोस्ट डीकैथलॉन स्टोर कौन सा है, और वो बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपका अगर आप विंटर जैकेट इंडिया से लाना चाहते हैं तो। अदरवाइज आप यहाँ से भी ले सकते हैं। विंटर शूज़, हाँ मैंने विंटर शूज़ Canada से लिए थे। And then going forward good quality jackets. Winter jacket के अलावा भी कुछ गुड क्वालिटी जैकेट्स हमारे पास रहती हैं जो हम इंडिया में यूज़ करते हैं, आप वो भी लेके आ सकते हो। हर बार मुझे ज़रूरी नहीं लगा विंटर जैकेट पहनना बाहर सर्दियों में, तो मैंने कभी कभी अपनी नॉर्मल जैकेट्स भी पहनी है। वो अपना थर्मल लेयरिंग करते हैं, जैसे हम यहाँ पे थर्मल then ऊपर कोई स्वेटशर्ट या टॉप एंड then jacket मेरे को सफिशिएंट लगी थी। यहाँ से बस स्टॉप बस स्टॉप तक जाना होता था, जिस दिन इतनी ठंडी होती थी then बस में बैठ के, वो बस भी हीटेड है, कॉलेज भी हीटेड है, सब कुछ हीटेड है, तो मेरा चल जाता था। तो मतलब ऐसे भी दिन गए हैं जब मैंने विंटर जैकेट यूज़ नहीं किया, तो तब मेरे नॉर्मल जैकेट्स काम में आए मेरे। गोइंग फॉरवर्ड then आपकी सॉक्स की बात रही, सॉक्स के लगभग आप सिक्स पेयर्स लेकर आना, जिसमें से आप तीन वुलन लेके आ सकते हो और तीन नॉर्मल सॉक्स जो होती हैं वो आप लेके आ सकते हो। Then again कुछ लोग फुल लेंथ पहनना पसंद करते हैं, कुछ लोग नहीं पसंद करते, वो आप अपना लुकआउट देख सकते हो। बाकी मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि एटलीस्ट दो वुलन सॉक्स आप अपनी फुल लेंथ लेके आइए एंड एक अपना आप एंकल लेंथ लेके आ सकते हो। बाकी समर्स के हिसाब से तीन पेयर सफिशिएंट हैं, इसके ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे। Then आपका है कैप्स एंड मफलर्स। जैसे मैंने आपको बताया, कैप आप डीकैथलॉन से ले सकते हो, नहीं भी ले सकते, एक अच्छी क्वालिटी की कैप ले आना। वो आपकी जब विंड, जब ठंड ठंडी बर्फ हवा आपके कानों में लगती है ना, उस टाइम पे आपको कैप की बहुत ज़रूरत पड़ती है। मैंने इंडिया में कभी कैप नहीं पहनी थी, मुझे ऐसे ना ऐसा लगता था इरिटेशन से कि नहीं कैप नहीं पहनी, पर यहाँ आके मुझे भी कैप की ज़रूरत लगी थी, तो अच्छी क्वालिटी कैप अपनी लेकर आना। Then है आपका one ethnic wear. So girls के लिए और बॉयज़ के लिए कभी कभी कुछ ऐसे ट्रेडिशनल इवेंट्स हो जाते हैं तो हमें भी हमारे एथनिक कपड़े पहनने का मन करता है, चाहे हमने इंडिया में पहने हो चाहे हमने नहीं पहने हो। तो uh, वो भी आप अपना एक एक पेयर लेके आ सकते हो। मन कर जाता है कभी कभी कुछ फेस्टिवल होता है या कोई इवेंट होता है तो उसमें आप यूज़ कर सकते हो उसको। साथ ही साथ एक फॉर्मल पेयर भी होता है, प्रेजेंटेशंस होती हैं, कुछ इंटरव्यू हुआ, अगर आपको फॉर्मल अपेयरेंस देनी है अपनी तो एक अपना फॉर्मल uh, लेकर आना, फॉर्मल आउटफिट प्लस शूज़ लेकर आना फॉर्मल्स, तो वो आप ऑलरेडी साइड में रख देना। एक ही पेयर मेरे ख्याल से सफिशिएंट रहता है इनिशियली, बाद में आप यहाँ आके भी धीरे धीरे कर सकते हो। Then आपका हो गया हाँ, then good quality shoes. Guys यहाँ पे वॉकिंग बहुत ज़्यादा है, ज़रूरी नहीं है कि आपके घर के बाहर ही हमेशा बस स्टॉप रहेगा। जैसे मैं जहाँ रहती हूँ यहाँ से five to seven minutes walking distance है बस स्टॉप का, तो चलना बहुत पड़ता है यहाँ पे, कभी इधर जाना पड़ता है कभी उधर जाना पड़ता है। तो शूज़ एक अच्छी क्वालिटी के होने बहुत ज़रूरी हैं। मेरे पास एक ही शूज़ हैं, स्पोर्ट शूज़ जो कैजुअल शूज़ होते हैं, मेरे लिए अभी तक वही इनफ है, बट अगर कोई चाहता है तो दो या तीन भी लेके आ सकता है। बट हाँ, मेक श्योर वो अच्छी क्वालिटी के हों, क्योंकि यहाँ पे वही चलेंगे बर्फ़ में भी थोड़े से, और प्लस वैसे भी चलना बहुत पड़ेगा, तो आपको तो अच्छी क्वालिटी के जूते ही काम आएंगे आपके। Then आती है बेडशीट्स की। लगभग आप अपनी तीन से चार बेडशीट्स तो मैं कहती हूँ लेकर ही आओ, बाकी अपना अपना होता है, जैसे मैं चेंज कर लेती हूँ जल्दी, अब सबका अपनी पर्सनल चॉइस होती है कि वो कितने टाइम में चेंज करता है। मेरी एक बेडशीट जो थी वो थोड़ी गर्म बेडशीट थी, सर्दियों के टाइम पे बहुत काम आई, गर्म पिल्लो कवर था उसका और गर्म ही बेडशीट थी। Then मैंने थोड़ी सी नॉर्मल जो हम समर्स में हम नॉर्मल अपने घरों में यूज़ करते हैं, कॉटन की होती है शायद, वो कॉटन की बेडशीट हम मैंने मंगवाई है, मैं नहीं लेके आई थी, मैं मैंने मिस कर दी थी। तो फिर भी मैंने जितने बच्चों को लाते हुए देखा है, फिर भी मैं आपको कहूँगी तो एटलीस्ट तीन बेडशीट तो अपनी लेकर ही आओ, ताकि आप उसे टाइम टू टाइम चेंज कर सकते रहो, उसके पिल्लो कवर्स को, अपनी बेडशीट को, जिसमें से अगर एक गर्म बेडशीट होगी तो वो बहुत अच्छी बात है, आपका सर्दियों में थोड़ा सा हेल्प हो जाएगी, <laughs> वार्मथ मिल जाएगी आपको। एंड then ऊपर रजाइयाँ लेके आने की ज़रूरत नहीं है, रजाई मतलब यहाँ पे इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बोला कि घर जो है वो हीटेड ही रहते हैं, तो उसमें आप बेसिक एसी कंफर्टर होता है वो आप ला सकते हो। मैं आपको दिखाती हूँ कि वो एसी कंफर्टर कैसा है। ये एसी कंफर्टर है, देखो आप इसका स्टफ देखो कितना पतला है, ऐसा, ये देखो, ये नॉर्मल एसी कंफर्टर रहता है, ये मोर देन इनफ है यहाँ पे, इसमें आपको ठंड नहीं लगेगी, ठीक है। Then आगे टॉवल्स रहते हैं आपके, तो आप दो बड़े टॉवल्स लेके आ सकते हो और दो हैंड टॉवल्स लेके आ सकते हो, अपनी मर्जी से एक भी लेके आ सकते हो आप हैंड टॉवल, मतलब एक बड़ा टॉवल या दो बड़े टॉवल या एक हैंड टॉवल आपका इंपॉर्टेंट है, आप लेके आ सकते हो। Then आपके slippers, one pair of slippers, घर के अंदर जूते पहन के यहाँ पे कोई नहीं घूमता, बाहर ही उतार देते हैं सब लोग जूते, और अंदर के जूते अलग होते हैं, चप्पल वगैरह स्लीपर्स वगैरह, और बाहर के शूज़ अलग होते हैं। तो एक पेयर ऑफ स्लीपर्स, then आपके जो शूज़ हैं वो, ओके। Then आप पिल्लो लेकर आना अपना, वैक्यूमाइज्ड पिल्लो आ जाते हैं, मैंने मेरे को भी वैक्यूम करा हुआ ही मिला था, तो वो ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेता है, तो एक वो लेके आना, बस खोलना वो फूल जाता है पूरा। एंड then uh, ये रहा हो गया आपका क्लोथिंग का। क्लोथिंग में मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा कुछ और चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है, ये मोर देन इनफ है आपके, एक गर्मियाँ और एक सर्दियाँ बहुत आराम से प्यार में निकल जाएंगी। Then हम आगे चलते हैं हमारे किचन की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी मम्मियों को सबसे ज़्यादा चिंता हमारे खाने की रहती है, खाने बनाने की रहती है, तो एटलीस्ट हम बनाए ना बनाए हमारे पास सामान पूरा होना चाहिए।
ठीक है, तो हम शुरू करते हैं चकले और बेलन से। तो बेलन लेकर आना, चकला मुझे लाना इतना ज़रूरी नहीं लगता क्योंकि चॉपिंग बोर्ड होते हैं, मैं चॉपिंग बोर्ड होता है लकड़ी का जो, मैं उसको उल्टा करके मैं तो उसी पे रोटी बेल लेती हूँ और मुझे नहीं लगता, वैसे मैं हूँ, मेरे को रोटी सब्जी चाहिए ही होती है, तो फिर मैं उसी को उल्टा करके जो वुडन का एक आता है वो आपको घर, मतलब आपका जो लैंडलॉर्ड है वो भी प्रोवाइड कर सकता है। अगर आपके पास वो नहीं है, नहीं प्रोवाइड किया हुआ, तो आप डॉलरमा से भी लेके आ सकते हो, वो दो डॉलर का मुश्किल से मिलता होगा। उसको उल्टा करके, वुडन वाला, उसको उल्टा करके उस पर आप बना सकते हो रोटी। वो बहुत मतलब मल्टीटास्किंग है वो, तो मैं उसी पे ही उसी को यूज़ करती हूँ, मुझे चकले की ज़रूरत नहीं पड़ी। हाँ, बट बेलन लेकर आना। Then आपके बाउल्स होते हैं गाइस, बाउल्स जो मैं आपको दिखाऊंगी, इन बाउल्स की मैं बात कर रही हूँ। मैं अपने घर से ये बाउल्स लेकर आई थी और इसमें मतलब जैसे कोई खाना वगैरह हम बनाते हैं, हमें स्टोर करना होता है, सब्जी बच जाती है वो चीज़ें रखनी होती है, आटा गूंथा हुआ रखना होता है, तो उन सब चीज़ों में काम आते हैं। तो मेरे ऐसे थे कि एक के अंदर एक था ये वाला और इसके अंदर एक छोटा वाला था। ये जगह भी कम लेते हैं आपके बैग में जब आप इसे रखते हो, प्लस ऐसे ये मैंने ऐसे रखे थे और इसमें मेरे मम्मा ने कुछ और सामान रख दिया था खाने के लिए मेरा, तो ऐसे भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। बट ये बहुत हेल्पफुल है क्योंकि हम इसमें हमारी सब्जियां, हमारे फ्रूट्स वगैरह हम स्टोर कर सकते हैं ऐसे रख के। तो ये आप लेकर आना अपना सामान रखने के लिए। Then going next हमारी है बास्केट्स। अच्छा, कुछ फ्रूट्स वगैरह मतलब मैंने इसलिए ली थी क्योंकि कुछ पैकेट्स ऐसे होते हैं जो आपको बास्केट में आप एक जगह रख के उसको अपने ड्रॉर्स में रख सकते हो। प्लस कुछ एप्पल या फिर मैंगो या बनाना कुछ होता है जो आपको रखना होता है बाहरी फ्रिज में, सपोज आप नहीं रख रहे हो, तो उसके लिए मैंने ये बास्केट्स ली थी। Then again मेरी बास्केट ऐसी थी कि बड़ी, उससे छोटी और उससे छोटी, वो तीन थी। एक मैंने अपने मंदिर में रखी हुई है, दूसरा ये बड़ी है, इसमें मैं अपने फ्रूट्स वगैरह रख लेती हूँ, बनानाज या फिर मैंगोज जो थोड़े बहुत कच्चे लेके आती हूँ मैं ताकि लंबे चल जाएं, तो वो इसके अंदर धो के रख लेती हूँ ढक के। और ये है, ये मेरे कभी कभी सब्जियां वगैरह धोने के भी काम आ जाती थी, मैं इसी में सब्जी धो लेती थी कुछ टाइम तक। अब तो मैंने खैर एक स्ट्रेनर ले लिया है, बट ये मेरे को बहुत हेल्पफुल रहा है। तो मैं ऐसे ले आती थी कि एक बड़ा, उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा करके सामान मैंने मैक्सिमम ऐसा ही रखा है अपने पैकिंग के टाइम पे। Then moving forward हम जाते हैं फ्राइंग पैन की तरफ। एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगी कि जब मैं पैकिंग कर रही थी उस टाइम पे मुझे बहुत लोगों ने बोला कि ना तवा ले जाने की जरूरत नहीं है, फ्राइंग पैन में भी रोटियां बना लेते हैं बच्चे, मतलब बहुत लोगों ने मुझे ये चीज बोली, पर मेरे लिए वो चीज सक्सेसफुल नहीं थी क्योंकि जब मैंने फ्राइंग पैन में रोटी बनाने की कोशिश की तो आप समझते हो ना, फ्राइंग पैन के साइड के ये कॉर्नर्स होते हैं, इसके अंदर हाथ जलता है जब आप रोटी पलटते हो ऐसे करके तो गरम गरम वो लगता है तो हाथ जलता है। मेरे लिए वो चीज नहीं बनी। फिर मैंने ये फ्राइंग पैन लिया था, एक ये मेरे को फ्राइंग पैन दिया था, प्लस मैंने तवा फिर यहाँ आके खरीदा है। तवा आप घर से भी लेकर आ सकते हो, यहाँ आके भी ले सकते हो। वॉलमार्ट से लगभग मुझे सिक्सटीन डॉलर समथिंग का पड़ा था। तो आप जैसे आपको ठीक लगता है आप कर सकते हो। मैंने यहाँ आके लिया क्योंकि मुझे तो किसी ने यही बोला था कि नहीं आप इसी के अंदर बना लो, इसमें बच्चे रोटी बना लेते हैं, हमें हमें पता है ये चीज़, जो मेरे लिए चीज़ सक्सेसफुल नहीं रही।
गोइंग फॉरवर्ड बात रही एक छोटे से पतीले की, दूध वगैरह बॉईल करने के लिए, अगर आपको चाय पीना पसंद है तो <laughs> चाय पीने के लिए मैं ये पतीला लेके आई थी, बहुत छोटा सा, मेरे लिए बहुत सफिशिएंट है। इसमें मैं चावल भी बना लेती हूँ, इसमें मैं दूध भी गर्म कर लेती हूँ, और चाय मैं पीती नहीं हूँ, कॉफ़ी बना लेती हूँ कभी कभी जब मेरे को पीनी होती है, या मैं चाय भी कभी कभी पी लेती हूँ। तो ये चीज़ मतलब ये पतीला मेरे लिए सफिशिएंट है। अब आप देख लो ये कितना है नॉर्मल साइज का। इसमें वैसे नॉर्मली हमारे घरों में ऐसे पतीले में चाय वगैरह बनती है। Then going forward हमारा प्रेशर कुकर है। प्रेशर कुकर में एक जो मेरा आ, ले, मैं, मैंने जो लेसन लिया है वो ये तीन लीटर का pressure cooker more than enough है। मैंने बजाज का लिया था, बट इसके साथ जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जिसकी जो रबड़ होती है वो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि वो एक्स्ट्रा लेकर आना, क्योंकि मेरी लूज हो गई है, अब मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो इस इन छोटी छोटी चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं जाता उस मोमेंट पे। बट हाँ, कुकर के साथ एक्स्ट्रा रबड़ लेकर आना, जरूरत पड़े नहीं पड़े बट एटलीस्ट पड़ी तो यहाँ पे कुकर में रबड़ कहाँ ढूंढेंगे आप बताओ। Then मेरा किचन यहाँ पे एक फुल फ्लेज किचन है क्योंकि मैं खाना बहुत बनाती हूँ, मतलब मेरा को खाना बनाना खाना बहुत पसंद है। ये मैंने सब यहीं से लिया था, बट आप ऐसी ऐसी चीज़ें इंडिया से लेके आ सकते हो, क्योंकि मैं जो लेके आई थी मैं थोड़ा सा अलग स्टफ का ले आई थी जो मुझे लग रहा था कि नॉन स्टिक वगैरह पे चलता है, क्योंकि हम स्टील नॉन स्टिक पे यूज़ नहीं करते। बट वो मेरे साथ होता ये था कि वो मैंने रियलाइज़ किया कि कुछ टाइम पे उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं थी, तो वो प्लास्टिक उसका जो था वो मेल्ट होता था। तो इससे मैंने अब ये खरीदा है वॉलमार्ट से। तो ये दाल वगैरह के लिए अगर किसी को कुछ और बनाना हो, पलटने के लिए चाहिए हो तो ये हो गया। Then आपका कुछ फ्राई कर रहे हो आप तो उसके लिए ये हो गया। तो ये सब चीज़ें आप चाहते हो तो इंडिया से भी लेके आ सकते हो, नहीं तो यहाँ पे भी मिल जाती हैं। Going forward tea strainer, अगर आप चाय पीते हो तो चाय वाली जो छन्नी होती है वो भी आप लेके आ सकते हो। Then peeler, vegetable peeler होता है, मैंने जो लिया था वो प्रोडक्ट मैं अपने तब से यूज़ कर रही हूँ जब मैं अपने घर से दूर गुड़गांव रहती थी, अपनी ग्रेजुएशन कर रही थी, उस टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ। मेरा बेस्ट प्रोडक्ट है और मैं यहाँ पे भी वो लेके आई हूँ। वो है ये ये पीलर है एक वेजिटेबल पील करने के लिए, पोटैटो वगैरह पील करने के लिए। प्लस इसके अंदर ना एक वो है कद्दूकश, क्या बोलते हैं इसे, ग्रेटर बोलते हैं। तो इसमें जैसे छोटा अदरक करना हो या फिर आपको थोड़ा सा लहसुन करना हो तो वो ये उस चीज़ में हेल्प कर देता है। छोटा सा है और इतनी जगह भी नहीं लेता, और ये बहुत टिकाऊ चीज़ है, मैं आपको बता रही हूँ। ये मैं तब से यूज़ कर रही हूँ जब से मैं ग्रेजुएशन में थी, तब से ये मेरे पास था और अभी भी मैं लेके आई हूँ। Then रोटी वगैरह पलटने के लिए आप ये पलटा भी ले सकते हो, क्या बोलते हैं इसे, रोटी पलटने के लिए ताकि हाथ ना जले, ये आप ले सकते हो। मैं मुझे बनाना सब आता है पर मेरे को नाम वाम में थोड़ी मैं कच्ची हूँ।
तो आगे आप दो पेयर लेके आना अपनी नाइफ के, प्लेट, डिशेस, स्पून, फोक और ग्लासेस, इनके एटलीस्ट दो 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 तो लेके दो पेयर तो लेकर ही आना। और कोशिश ये करना कि अगर वो माइक्रोवेव में यूज हो जाए तो और भी अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा ही होता है कि अगर चीज़ ठंडी है तो बस माइक्रोवेव में रखी, गर्म करी और खा ली। तो अब टिफिन बॉक्स भी अगर आप माइक्रोवेव वाला लेकर आओगे कॉलेजेस वगैरह में, अगर आप खाना गर्म करते हो तो वो भी ज़्यादा बेटर है। तो कोशिश करना कि माइक्रोवेव में यूज़ करने वाले बर्तन वगैरह आप ये लेकर आओ। एंड then आपका है मसालादानी। ये भी मेरी एक गलती थी। तो आ, मैंने क्या किया था, मैंने छोटे छोटे इतने इतने बॉक्सेस लिए थे जिसमें मैंने आ, मतलब अपना सारा हल्दी और लाल मिर्च वगैरह गरम मसाला सब मैंने इतने इतने बॉक्सेस में डाल के अपने बैग में ही रख दिया था सीधा। बट वो मेरी गलती थी क्योंकि अब मैं खाना बनाती हूँ ना तो वो एक एक बॉक्स को खोलना, फिर डालना, फिर बंद करना, फिर खोलना, फिर डालना, फिर वो बनाते हुए चार चार चीज़ें उठाना मुझे फ्रेंडली नहीं लगता। तो ये मैंने अपनी फ्रेंड से बोरो किया है आपको दिखाने के लिए। ये मसालादानी होती है, इसको आप लोग क्या बोलते हो और भी जगहों पे मुझे नहीं पता, पर हमारे घर में इसे मसालादानी ही बोलते हैं। इसमें अलग अलग ऐसे कंपार्टमेंट्स बने होते हैं। ये देखो, इसके अंदर आप बीच में जीरा वगैरह डाल सकते हो। इन्होंने ये राई डाली है, राई डाली है और नमक, मिर्च, जीरा, गरम मसाला सब कुछ डाला है। और आपको मैं बताऊँ ये सारा सामान इन्होंने यहीं से ही लिया है, यहाँ Canada से। तो अगर आप सोचो Canada में जीरा नहीं मिलेगा या Canada में देखो अजवाइन नहीं मिलेगी, तो ये गलतफहमी है। सब मिलता है यहाँ पे, गुड फॉर हेल्थ अजवाइन। तो आगे स्टोरेज बॉक्सेस की हम बात करते हैं। स्टोरेज बॉक्सेस आप नॉर्मल साइज के लेके आ सकते हो। उसमें जो सामान आपको स्टॉक करना है, जैसे आप नमक वगैरह लेकर आ रहे हो वन वन के जी, तो एटलीस्ट जो सामान स्टॉक करना है वो आप उसमें स्टॉक कर सकते हो। मैंने जैसे आपको बताया कि मैंने थोड़ा ऐसे बॉक्सेस को यूज़ किया है यहाँ पे कि बड़ा उससे छोटा उससे छोटा, उसके साथ मैंने ये भी लिया था, ये भी ऐसे ही था, बड़ा उससे छोटा उससे छोटा। ये भी मेरे स्टोरेज में काम आता है, कभी फ्रिज में काम आ जाता है, कभी कभी मैंने इसमें कुछ दालें वगैरह रखी हुई हैं इसके, इसके अंदर जो छोटे बॉक्सेस थे, ये सबसे बड़े वाला है उसमें। और इसमें मैं अपना आटा गूंथती हूँ, आटा गूंथती हूँ, इसी भी वो बंद कर देती हूँ और अपनी फ्रिज में रख देती हूँ। तो ऐसे बॉक्सेस भी मैं लेके आई थी, और आप थोड़े बड़े बड़े वाले भी स्टोरेज बॉक्सेस लेके आ सकते हो, कम से कम चार पांच लेके आना। बट बाय एनी चांस अगर आप स्टोरेज बॉक्सेस आपको लगता है कि हाँ आके कम पड़ रहे हैं या बड़े बड़े नहीं हैं, वो यहाँ पर मिलते हैं, डॉलरमा से मिलते हैं, वो आपको इतने बड़े बड़े मिलेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ अभी, सॉरी मुझे एक बात बताओ कि इससे बड़ा स्टोरेज बॉक्स और आप कैसे लेके आ सकते हो। ये मैंने डॉलरमा से लिया था, ये लगभग दो डॉलर का था, और इसके अंदर मैं अपना सारे चावल भी रख सकती हूँ, इसके अंदर मैं दालें भी रख सकती हूँ, इसके अंदर मैं अपने छोले भी रख सकती हूँ। अब ये देखो खाली पड़ा है, मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले आई थी ये, तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। और बहुत अच्छी क्वालिटी का है, आपका प्लास्टिक का है, अलग अलग शेप्स में आते हैं, अलग अलग तरीके से आते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हो। ये मैंने डॉलर से लिया था। तो कहने का मतलब ये है कि आप एक एवरेज साइज स्टोरेज बॉक्स लेके आ सकते हो, अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ पर भी बहुत कम प्राइस में अवेलेबल है।
सो, हम आगे चलते हैं। आगे हमारे, मैंने आपको बता दिया डॉलरमा के में भी ये सब चीजें मिल सकती हैं। आप अपने घर से नॉर्मल इतने इतने साइज के लेके आ सकते, इतने इतने साइज के लेकर आ सकते हो, जो सामान घर से लेके आ रहे हो उसे स्टोर करने के लिए। Then जो एक और चीज है वो है कॉफी मग। कॉफी मग बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरे ब्रदर ने मुझे दिया था, वो मैंने गुम कर दिया, पर <laughs> आप उसको बहुत संभाल के भी रख सकते हो। कॉफी मग में मैं कॉफी गर्म करके या दूध गर्म करके, जो मेरी सुबह सुबह क्लास होती थी मैं ले जाती थी, वो बहुत हेल्पफुल है। उसमें पानी भी गर्म होता है, कुछ ऐसा होता है गर्म चीज़ें गर्म रहती हैं तो पानी भी आप उसमें गर्म करके रख सकते हो, दूध भी गर्म करके लेके जा सकते हो और आप अपनी कॉफ़ी भी बना के लेके जा सकते हो। तो कॉफ़ी मग और वाटर बॉटल, ये चीज़ें आप लेके आइए। और मैंने आपको बताया जैसे टिफिन बॉक्स, टिफिन बॉक्स लेके आइए, अगर वो माइक्रोवेव में यूज हो जाए तो ऐसा लेके आना कि माइक्रोवेव में आप उसको यूज कर सकते हो, ठीक है। गोइंग फॉरवर्ड हम बात करते हैं हमारे फूड आइटम्स की। बेसिकली फूड आइटम्स में आप सॉल्ट लेके आ सकते हो, अपना रेड पेपर, टर्मरिक और रेड चिल्ली, गरम मसाला, ये सब लेके आ सकते हो। शुगर, जिंजर गार्लिक पेस्ट मैं रिकमेंड करूंगी इनिशियली, जब अब लहसुन और अदरक नहीं होगा और आपको आते ही यहाँ पे खाना बनाना होगा तो एटलीस्ट वो पेस्ट होगा, वो आप पेस्ट यूज कर सकते हो। Then soup packets मेरे को बहुत हेल्पफुल रहे थे, मुझे थोड़ा सूप पीने की आदत थी तो सूप पैकेट्स भी आप अपने अकॉर्डिंग लेके आ सकते हो। टोमेटो का, वेजिटेबल वगैरह, वो भी आपको इंस्टेंट बन जाता है, वो भी काफी सही रहता है। Then Maggi, all time favourite सबकी, मैगी के तो जितने पैकेट लेके आओ उतने कम है, जितने घुसा सकते हो घुसा लो, यहाँ पे भी मिलती है। एंड then आपके होममेड रेडी फूड्स, इस जैसी तो मैं बताऊं आपको कोई बात ही नहीं है। मेरी मम्मा ने बना के दिए थे मेरे को लड्डू। मेरे साथ जो भी आपने अगर मेरी दुबई वाली वीडियो देखी है जो मैंने आपको फ्लाइट वाला बताया, उसमें मेरा एक्सपीरियंस, तो जब मेरे को वहां पे वो फ्लाइट मतलब बाहर नहीं जाने दे रहे थे एयरपोर्ट से, तो मेरे को वो लड्डू ही काम आए थे। प्लस उसके बाद भी जब मेरी सुबह सुबह क्लासेस होती थी तो मैं वो लड्डू खा लेती थी और वो मोर देन इनफ होते थे। लड्डू मम्मी ने बनाए थे आटे के, उसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल के बनाए थे मम्मी ने, तो वो भी आप लेके आ सकते हो। ऐसे आप बहुत सारी चीजें लेके आ सकते हो। मेरे पापा, जैसे हम विंटर्स में हम लोग घरों में बहुत कुछ बनाते हैं, कोई बर्फी, बेसन की बर्फी होती है, आटे के लड्डू होते हैं, जैसे मैं आपको बता रही हूँ, तो वो सब चीजें भी आप लेके आ सकते हो घर की बनी हुई, उसकी तो कोई रीस है ही नहीं। एंड then आप अपने दालें, राजमा, छोले जो भी आपको पसंद है वो भी लेके आ सकते हो। और अगर मैं आपको बताऊं तो मैं एक बॉटल में सरसों का तेल भी लेके आई थी, वो भी मेरे को मम्मी ने पैक करके दे दिया था। घी भी लेके आई थी, ऐसे ही बॉटल में मेल्ट करके उन्होंने डाल दिया था। कोई प्रॉब्लम नहीं हुई सिक्योरिटी चेकिंग में या किसी और चीज में कि किसी ने मुझे रोका हो कि इसमें तेल है या फिर इसमें इतना सामान है, नहीं। मैंने अपने मेन बैग में रखा था, जो मैंने अंदर डिपॉजिट कर दिया था, बैग सबमिट कर दिया था, उसके अंदर रखा था, पर मुझे कभी कोई ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आया। तो इसलिए मैं, अगर आप लेके आ सकते हो तो आप भी तेल घी ले आओ घर का।
तो ये हमारा फूड रिलेटेड हो गया। अपना रेडी टू ईट लेकर आओ सामान, ताकि आपको इनिशियली जब आप यहाँ आओ ग्रोसरी पहले नहीं हुई या कुछ, क्योंकि मैं जब यहाँ पर आई थी, मैं आपसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो जब मैंने यहाँ पे लैंड किया था सिडनी में, Nova Scotia में, तो उस टाइम यहाँ पे स्नो स्टॉर्म आया हुआ था। मुझे नहीं पता था मुझे कहाँ जाना है, कहाँ मुझे खाने को क्या मिलेगा। तो उस टाइम पे मेरी ये रेडी टू ईट वाली चीज़ें ही काम आई थी। मैं राजमा वगैरह लेके आई थी, मैंने वो बनाया था। मेरे पास घर का सारा सामान था, नमक, लाल मिर्च, हल्दी वगैरह सब मैंने पैकेट्स में मम्मी ने मेरे को डाल के दिया हुआ था। खड़े मसाले तक भी मैं लेकर आई थी। तो उन सब चीज़ों से मैंने अपना काम चलाया, मैगी से काम चलाया, वो लड्डू लड्डुओं में काम लड्डुओं ने काम चलाया मेरे से, मतलब वो लड्डुओं से मैंने काम चलाया। तो I suggest कि आप रेडी टू ईट सामान भी ले आओ, वो भी आपको बहुत हेल्प ही करेगा यहाँ पे, जितना ला सकते हो ले आओ। सो गाइज अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की। तो इलेक्ट्रॉनिक्स में सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है वो है आपका यूनिवर्सल अडेप्टर। ये आपको बहुत अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है क्रोमा में, तो I suggest कि आप क्रोमा से ये ले लीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इसके बिना आपका कोई गैजेट रन नहीं करेगा। आपके पास अगर इंडिया से फोन है या इंडिया का चार्जर है, वो यहाँ पे चलेगा ही नहीं। तो एक यूनिवर्सल प्लग होना बहुत जरूरी है। इसमें यू एस बी पॉइंट भी है, इसमें और भी अलग अलग वो हैं अटैचमेंट्स हैं, तो आप इसको अटैच डी अटैच कर सकते हो, जहाँ भी आप अगर स्विच के अकॉर्डिंग आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो ये बहुत अच्छा है, अभी तक मुझे इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, तो this is very good. Then I suggest you power bank. Power bank बहुत ज़रूरी है। मैंने भी पावर बैंक क्रोमा से लिया था, ये मेरा पावर बैंक है, ये ten thousand M A H का है, जो मोर देन सफिशिएंट है, क्योंकि मुझे हर जगह तो चार्जिंग प्लग मिल ही जाता है। कॉलेज में चार्जिंग प्लग है, क्लासेस में है, यहाँ पर है, लाइट का कोई आज तक मुझे इतना इशू नहीं हुआ, बट फिर भी this is backup. तो बैकअप दस हज़ार का मुझे सफिशिएंट लग रहा है। अगर आप नया लेने लगे हो, आपके पास पावर बैंक नहीं है, तो I suggest कि आप ट्वेंटी थाउजेंड का भी ले सकते हो, उसमें कोई ले सकते हो kind of. Then earphones, mobile phones and laptops. Earphones अपने लेके आइए, <laughs> बहुत ज़रूरी है, हम सबको उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आजकल। प्लस लैपटॉप, अगर आप लैपटॉप नया लेना चाहते हैं तो I suggest कि आप यहीं से आ यहीं पे आके लीजिए। मोबाइल फ़ोन नया लेना है तो यहीं पे आके लीजिए, नहीं तो जो ऑलरेडी आपके पास हैं आप उन्हें लेकर आइए ऑफकोर्स। एंड then आपको हार्ड ड्राइव या पेन ड्राइव। सो, मेरे पास हार्ड ड्राइव नहीं थी तो मैं पेन ड्राइव दो दिन पड़ी थी, मैं वो लेके आई थी। अगर आपके पास हार्ड ड्राइव है तो आप हार्ड ड्राइव लेके आइए। अगर आपका प्रोग्राम ऐसा है कि आपको लग रहा है कि नहीं मुझे बहुत सारा डाटा एक्सचेंज करने की जरूरत पड़ेगी, या मेरा बहुत हैवी सॉफ्टवेयर यूज होंगे या कुछ भी, या मेरा डाटा बहुत ज्यादा रहता है फोन का या एक्स वाई जी, तो आप अपनी हार्ड ड्राइव भी लेके आइए, पेन ड्राइव भी लेके आइए, मतलब एक स्टोरेज के लिए कुछ ना कुछ लेके जरूर आइए। Then आपका एक कैलकुलेटर बहुत ज़रूरी है, आपको अपने कोर्सेज में भी यहाँ पे काम आ सकता है, मेरे भी अकाउंट्स या स्टैट्स में भी कैलकुलेटर बहुत इंपॉर्टेंट है। एक छोटा सा नॉर्मल साइंटिफिक कैलकुलेटर लेकर आओ। अब हम बात करते हैं बेसिक रिक्वायरमेंट्स की। So basic requirements as in आपके टूथब्रश, आपके टूथपेस्ट, तो दो टूथब्रश, दो टूथपेस्ट, दो कॉम मोर देन इनफ है, काफी है। Then आपके हैंड सैनिटाइजर जो आज के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट है, पॉकेट सैनिटाइजर या लेकर ही आओ, वो तो मस्ट है।
Then body lotion, winters के टाइम में बॉडी लोशन बहुत मतलब ज़रूरी है। हाँ, एक चीज़, मेरा बॉडी लोशन मेरे बैकपैक में था मेरे साथ, तो मेरे को टोरंटो एयरपोर्ट पे जब वो सिक्योरिटी चेक में हम पास ऑन कर रहे थे तो उन्होंने वो निकाल दिया था। तो इधर या तो उसको अपने मेन बैग में रखो या हैंड बैग में तो मत रखो। और मेरे पास इतनी बड़ी बॉटल थी, वो उन्होंने पूरी की पूरी निकाल दी थी। तो उसको मेन बैग में रखोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, जैसे मुझे मेरे तेल का कोई या घी का कोई प्रॉब्लम नहीं आया। बट अगर आप उसको अपने बैकपैक में लेके जाओगे तो it can be a problem for you guys. And then Vaseline, Vaseline is so important. वो मैं सर्दी हो चाहे गर्मी हो, मैं तो हमेशा यूज़ करती करती हूँ। आपके लिप्स वगैरह बहुत ड्राई हो जाते हैं, स्किन बहुत ड्राई हो जाती है, तो उस टाइम पे Vaseline, I mean petroleum jelly is quite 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 important. तो वो तो लेकर आओ, मैं दो लेके आई थी। जो शैम्पू और हम कंडीशनर की बात करते हैं, मैं उसमें सजेस्ट करूंगी कि आप वो सैशेज लेकर आओ, जगह भी कम लेंगे और बॉटल भी बड़ी नहीं है, फिर वो निकालने वाला पंगा रहता है कि वो कहेंगे बहुत ज्यादा अमाउंट है, इतना अमाउंट अलाउड नहीं है, तो निकाल दो, निकाल देते हैं वो उसको, तो दुख बहुत होता है उसके बाद तो। और फिर हमारे पास कुछ रहता भी नहीं यूज करने को। And then so I will suggest you कि एक सैशेज लेकर आओ, दस बारह ले आओ, बीस ले आओ, पच्चीस ले आओ, बट शैम्पू कंडीशनर और अगर ऑयल के भी सैशेज मिल रहे हैं तो आप हेयर ऑयल के वो भी आप लेके आ सकते हो। Then shoe polish, आप फॉर्मल शूज लेकर आ रहे हो, उसमें शू पॉलिश आपको लगेगी लगेगी। एक छोटा सा शू पॉलिश आता है, बड़ा आजकल कॉम्पैक्ट आते हैं, आजकल वो बड़े बड़े ब्रश और वो नहीं आते जब हम स्कूल में थे तब आते थे, तो वो शू पॉलिश लेके आइए, वो भी बहुत ज़रूरी है। एंड then wrist watch, अगर आप रिस्ट वॉच लेके आ सकते हैं, बेसिक हैंकरचीफ्स लेके आ सकते हैं, तो ये सब चीज़ें चीज़ें। सो गाइज, मैंने अपनी तरफ से बेस्ट किया है, मैंने अपने घर पे बात करके, अपने दोस्तों से बात करके, तो मैंने पूरा एनालाइज करके इस लिस्ट को प्रिपेयर किया है। इस लिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उसको भी पढ़ सकते हैं, बार बार आपको पूरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं रहेगी। तो जस्ट गो थ्रू करो और अपना Packing के लिए टिक करते रहो। मैंने पूरा लिख के टिक करती रहती थी जैसे जैसे पैक होता रहता था। सो गाइज, इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करती हूँ। Thank you so much for watching my video. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको लग रहा है मैंने कुछ मिस कर दिया है तो उसको ऐड ऑन करने के लिए कमेंट जरूर कीजिएगा। एल्सवेयर मेरी तरफ से जो बेस्ट था वो मैंने बता दिया, मैं इससे ज्यादा इससे कम कुछ नहीं लेके आई थी। Thank you so much again, see you later, bye.